हेलो दोस्तों, मैं सुदीप, न्यू ELECTRONICS LAB में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने LED लाइट के बारे में थोड़ा बताया था कि उसका टर्मिनल के बारे में बताया था, उसको बैटरी से कैसे टेस्टिंग किया जाता है उसके बारे में बताया था। और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे LED लाइट को digital multimeter से कैसे टेस्टिंग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, देखिए इसके लिए हम लोगों को एक digital multimeter ले लेना है। देखिए दोस्तों, मैंने digital multimeter ले लिया है और digital multimeter को हम लोग अभी इसका कॉन्टिन्यूटी डायोड रेंज में ले जाएँगे, कॉन्टिन्यूटी और डायोड रेंज में ले जाएँगे। अगर आपका digital multimeter में डायोड रेंज है तो अच्छा है, क्योंकि LED लाइट एमिटिंग डायोड है, ये भी एक टाइप का डायोड है, इसको हम लोग डायोड रेंज में कर लेंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैंने इसको डायोड रेंज में कर लिया है। और दोस्तों, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके रखे, क्योंकि आगे जो भी मैं वीडियो डालूँगा उसका नोटिफिकेशन उनको तुरंत ही मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, ये LED लाइट का एनोड है, ये कैथोड है, ये एनोड है, ये कैथोड है, मतलब ये पॉजिटिव ये नेगेटिव है। अभी हम लोगों का digital multimeter का दो प्रोब ले लेना है, इसका ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। LED लाइट का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे हम लोगों को क्या करना है, उसका पॉजिटिव को कनेक्ट करना है। इधर में डायोड रेंज में मैंने कर लिया है, इसका ये पॉजिटिव है, बड़ा वाला जो लीड होता है ये पॉजिटिव है और छोटा वाला लीड नेगेटिव है। पॉजिटिव में मैं ये कनेक्ट कर लिया और नेगेटिव में मैं ये कनेक्ट करूँगा। देखिए LED लाइट जल रहा है, देखिए जल रहा है। ठीक है, मैं थोड़ा लाइट को ऑफ करके आपको दिखाता हूँ। LED लाइट जल रहा है। देखिए दोस्तों, एनोड में मैंने पॉजिटिव कनेक्ट कर लिया और कैथोड में मैंने नेगेटिव को टच किया। LED लाइट जल रहा है और मीटर में कुछ रीडिंग शो हो रहा है। ठीक है, अगर आपके पास कॉन्टिन्यूटी मोड है तो कॉन्टिन्यूटी मोड में भी आप इस LED लाइट को टेस्ट कर सकते हैं, पर डायोड में रेंज में टेस्टिंग अच्छा होता है। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। LED लाइट के बारे में हम लोग देख लिए कि कैसे LED लाइट को digital multimeter से टेस्ट किया जाता है। Thank you.